कि नमस्कार दोस्तों लर्ण पावनम संच्कृतम चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों हमने अध्यन किया अभीते परीते कर्थवा और लपरत्य इनका सामाने परीचे हमने जाना और आज हम नेक्स्ट एक सब्ड के विशे में जानते हूं प्रती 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 का मतलब और या तरफ और या तरफ यह में ध्यान से देखना है प्रती और या तरफ और इससे पहले आपने जाना था क्या अभीते और परिते हैं यह दो जाने थे और एक उभयत हैं अभीते और उभयत हैं दोनों एक ही बात हैं तो लिखेंगे दोनों और दौनू और या तरफ या तरफ यहां पर चारू और या तरफ और यह भी दौनू और या तरफ इस प्रकार से हमने यह दो जाने थे अभीत और परित हैं उभयत है भी जानेगे लेकिन अभीत और उभयत हैं कोई अंतर नहीं है इसका हम उधारन की माठम से अभ्यास करेंगी ठीक है अब जानते हैं प्रती प्रती से पहले जो सब्दा आएगा वो दुद्या विभत्ति में एक जान की दुद्ष्टी से भौत मेंतर पोने साथ हूँ और यदि हमें इस प्वाकर में लेते हैं संस्कित संभाशन के अंतरगत लेते हैं तो भी भौत मेंतर पोने हैं क्योंकि हमें संस्कित बोलने में बहुत ही असानी रहती है जानते हैं विद्याले की और विद्यालय प्रति कहने का मुलब प्रति से पहले हमें द्यूतिया विभक्ति का प्रियोग करना है प्रति से पहले द्यूतिया विभक्ति का प्रियोग करना है जिसी राम विद्याले की ओर जाता है तो देखे राम है राम कुन जा रहा है राम जा रहा है किसकी ओर विद्याले की ओर तो विद्यालयम और प्रती गच्छती यहां पर प्रती है प्रती से पहले द्वित्या विभक्ति का प्रियोग किया गया है किसकी ओर विद्यालय की ओर यह आमने पहले इस पर्ष्ट कर दिया कि जो प्रती है इससे पहले सब्दा आएगा उसमें द्विद्या विभक्ति का प्रियोग किया जाएगा तो विद्यालयम प्रति विद्यालय की और इसका हिंदी में हम ट्रांसलेशन करेंगे तो विद्यालयम प्रति विद्यालय की और कौन जाना है राम है राम तो प्रथम पुर सेखवचन है राम प्रथम पुर सेखव अब इसमें दूसरी भक्ति भी हम एड़ करेंगे तो कर्था और क्रिया में कोई परिवर्टा नहीं आएगा जैसे राम है जनकेन सह विद्यालयम विद्यालयम प्रती गच्छकी यह संटेंज जैसे-पहले भी तर्थिया विभक्ति का प्रियोग किया जाता है यह आपने पिछली वीडियो में भी जाना था क्योंकि सह सब्द जब आ जाता है तो सह सब्द से पहले करतिया विभक्ति चाहें परचन हो दिवचन हो या भवचन हो हम प्रियोग करते हैं कि नेक्स्ट है प्रति से पहले द्युत्यागा प्रयोग यह क्लियर हो गया तो राम जनकीन से विद्यालें प्रतिकच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च विद्याले की ओर जाता है अब यहाँ पर हम वचम चेंज करके भी देखते हूं देखिए रामह बाल का भ्याम बाल का भ्याम सेह विद्यालयम विद्यालयम प्रती गचरी ये वाके हैं रामह बाल का भ्याम से दो बालकों के साथ देखिए तर्तिया विवक्ति क्या होगी बाल की तर्तिया विवक्ति ये पुर्चन कर्ण का है बाल का भ्याम दिवचन और बाल का भ्याम तर्तिया विवक्ति दिवचन है राम है बालका ध्यांग से राम दो बालकों के साथ विद्यालयम प्रती के छती विद्यालय की और जाता है तो देखिए सहे से पहले हमने पहले क्या एक वचन फिर दिवचन यूज किया mm धिद्यालयम कि हैं रती में birthday मिसक्रादि ये तेंसे न कि न कि ईक्रामरां बाल्क है वालफों के साथ डेख्या्विवक्ति भे जर्चाने बहुत सारे वाल्फों के सार्च सहे से पहले तरतिया विभक्ति का प्रियुक करें। तो रामय बालक ही से रामय बालकों के साथ विद्यालयम प्रतिक अच्छती विद्यालय की हो जाता है। यह sentence किया। आब यहां पर विद्धालेयm के अस्थान पर हम जिसकी तरप जाते हैं वहें यहां पर लिख सकते हैं कि निक्स सेंटेंश के माध्यण से जानते हैं जिसे बोल देते हैं कि मैं बगीचि के और जाता हूं मैं बगीच тебя के और जाता हूं किस के साथ मतर की शाथ kis तो लिखेंगे हिंधी में देखें मैं मित्र के साथ बगीची की और जाता हूँ यह सेंटेंस है मैं मित्र के साथ बगीची की और जाता हूं कोई जा रहा है मैं करता हो गया मैं जाने वाला और क्रिया भी इसी कहनों साथ यूज करें तो क्रिया भी उत्तामपूर से एक वचन की हम यूज करें साथियो यदि आप रवलर वीडियो देख रहे हैं तो आपको पुरुस से समंदित किसी प्रकार की कोई समझ्या आई नहीं सकते तो पुरुस से समंदित शुरूग की वीडियो आप अवस्य देखें उसमें सब कुछ एक्स्प्लेंट किया गया है तो देखें मैं मित्र के साथ बगीची की और जाता हूं पुरुस के विसम एक बार और सारितों में कि एहम आवाम वयाम यह उत्तंपुर्श की तीन करता है कि इसके अलावां उत्तंपुर्श की करता है और त्वाम युवाम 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 यहहाँ पर साथ्यों जाने वाला कौन है एहम कितने मित्र हैं एक तो हमने बात किए कि सथे कितने मित्र एक मित्र तो तรत्या बवक्ति इक बचन का यूज करेंगे cuánt मित्रेन, मित्रेन, एह में मित्रेन से मैं मित्र के साथ, किस की और बगीचे की और, तो देखे साथ की और के आर्थ में क्या प्रति, प्रति, बगीचे को संस्कृत में क्या बोलते हैं उध्यान, तो उध्यान में डिल्टिया प्रिभक्ति का अपरियों करेंगे उध्यानम, औ तो मैं मित्र के साथ बगीची की और अब नेक्स्ट करी आ गई जाता हूं यह कैसे लेकिन देखिये मैं उत्तमपुर सेखवचन है तो उत्तमपुर सेखवचन की क्रिया का परियोग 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 तो क्या होगा गच्छामी यह सेंटेंज मन गया हमारे एहम मित्रेन से उत्याना प्रति गच्छामी मैं मित्र के साथ बगीची की और जाता हूं आपको केवल करता देखना है क्रिया के लिए और करता हमेशा प्रतिमा विभक्ति में होता है आपको करता के अत्रिक्त दूसरे सब्दा आ रहे हैं क्रिया के पूर्ति के लिए दूसरे सब्दों को देखने की आवसिता नहीं है क्योंकि क्रिया हमेशा करता का अनुसरन करती है क्रिया हमेशा करता का अनुसरन करती है करता के बिना क्रिया कोई ही नहीं क्योंकि क्रिया क करता की अनुसार की संथी तो एह में मित्रेण से उध्याना प्रतिक अच्छामी मैं मित्र के साथ बगीचे में जाता हूं और मैं मित्र के साथ बगीचे में गया था तो तो क्या करेंगे, sentence में हम परिवर्टन करेंगी क्यों यहां गया था, तो tense change हो रहा है, लकार change हो रहा है, sentence वही है, मैं मित्र के साथ बगीची की और गया था, तो यहां पर change करेंगे हम, क्या change करेंगे, तो साथियों जैसे sentence तो लिख देता हूं है, एहम मित्रेण से उध्यालम प्रति, अब देखें एहम उत्तामपुर से एक वचन, तो उत्तामपुर से एक वचन की क्रियाता प्रियोग करें, किस लखार में, लंग लखार में, भूत क जैसे एगच्छत, एगच्छताम, एगच्छन, प्रतंपुर्स, एगच्छा है, एगच्छतम, एगच्छत, मध्यांपुर्स, एगच्छम, एगच्छा, एगच्छाम, उत्तंपुर्स, तो उत्तंपुर से एक वचन की क्रिया यूज़ करेंगे, एगच्छम, तो यहां मैं मित्र के साथ बगीची के और जाऊंगा तो यह फिर सटेंस हो गया जिसको हम संस्कृत में बलेंगे लिट लगा हिंदे में कहींगे भविशत तो यहां पर क्रिया चांज कर तो क्या गमीशती गमीशत है गमीशती प्रतमपुर्श की क्रिया गमीशती गमीशत है गमीशत मध्यमपुर्श की क्रिया और गमीशामी गमीशाव है गमीशाम उत्तमपुर्श की क्रिया गमीशामी उत्तमपुर्श रिवचन और गमीशाम उत्तमपुर्श बहवचन तो यहां पर उत्तम्पु सीखवचन का करटा है तो हम उत्तम्पु सीखवचन की ही क्रिया का परयोग करेंगे साथ योग तो देखी यह सेंटेंस लिख रहा हूं प्रती तो लिखेंगे गमीशा में परिवर्तन कहां आ रहा है क्योवल किरिया मैं मित्र के साथ बगीची की और जाओंगा इसी प्रकार से लोट लकार की प्रिया भी हम इसी प्रकार से लिखेंगे कि मैं मित्र के साथ बगीची की और जाओं परमीशन दे रहे हैं मैं मित्र के साथ भगीची के ओर जाऊं तो यहाँ पर क्या युद्च करेंगे ये सेदिदेल्स, मैं मित्र के साथ उत्यानन प्रति वहीजिक के ओर गठ्छानी लोट लकार है उतांपुर्सेगवचन की किला गच्चतू गच्छताम गच्छंतू गचछतम गच्छत गच्छानि गच्छाम गच्छा नी ऑतौक शेकवचन जच्छ सेखवुच है तो यद्धामपुर की पल्यों से पत purely विधीव लिंगल जिसके योज करते हम चाहिए किया योग ये लने आशिरवाथ कियारथ में प्रार्थना के अरत में इंघ्जाच के अर्थ में इन एल्थों में विधिक लगार का प्योग किया जाता है तो में ठोड़ा संब ध्यान देंगे कि किस परकार से उसमें हम करतादा चैन करते हैं तो देखेंगे विदेलिंग लकार में हम यूज़ करेंगे कि देखें साथ यह हो मैं सेंटेंस लिखता हूँ मुझे मित्र के साथ बगीचे की और जाना चाही यह सेंटेंस है विदेलिंग लकार में मुझे मित्र के साथ बगीचे की और जाना चाही हम इसमें जानेंगे कि करता कहा है करता की पेचान कैसे खरेंगे तो इस सेंटेंस में मित्र के साथ बगीचे की और जाने वाला को यहां पर मुझे आ रहा है को लिकिन मुझे से इस पस्ट नहीं हो रहा है कि करता हुए कि करता तो आप एंगे कि मैं होता है मैं होता युदि याँ पर मैं लिखू मैं में मित्र के साथ वगी ची की और जाना चीए तो क्या हिंचे में सेंटनस है होगा नहीं मैं मित्र के साथ बगीची के और जाना चाहिए यह तो सेंटन से ही नहीं तो हमारी हिंदी जो भासा है उसमें क्या यूज़ होगा मुझी और संस्कृत में हम मुझे की स्थान पर क्या यूज़ करेंगी और इंग्लिश में क्या यूज़ करेंगी भई मुझे मित्र के साथ बगीची के और जाना चाहिए I should go to the garden with my friend ऐसी उस करते हैं लेकिन मुझे subject के लिए क्या यूज़ करेंगी I मैं हो गया I का मतलू इसी परकार हम संस्कृत में भी मुझे जो करता है मुझे मिंच करता है यहाँ पर हम यूज़ करेंगी यह हमें ध्यान रखना कि इस वाथिये में करता कोन है मित्र के साथ बगीची के और जाना चाहिए किसी जाना चाहिए मुझे स्वयम अपनी आख को एक सजेशन दिया जारा कि मुझे जाना चाहिए तो स्वयम जो फर्ष्ट पर्षन है वो यह थोड़ी ख़ेगा कि मैं जाना चाहिए वे तो ख़ेगा कि मुझे जाना चाहिए मुझे जाना चाहिए ठीक है कि निए तो इसलिए यहां पर हम संस्कृत में करता में किसी प्रकारा का कोई अंतर नहीं पणता है। यह हमारी हिंडी भासा सासी यह संस्कृत त्रांस्लेशन के लिए हमें जानना है कि मुझे कि इस्ताञी स्टान पर हम् क्या यूज़ करें। एहम यदि करता के रूप में मुझे आता है तो वहां पर एहम यूज़ करेंगे कि एहम मित्रेण से मित्रेण से उध्यानम प्रती गच्छेयम उत्तमपुर्स एकवचन की क्रिया का प्रियुक कर जाएगा गच्छेयम उत्तमपुर्स एकवचन की क्रिया जिसे गच्छेत, गच्छेयम. गच्छेयम उत्तमपुर्स एकवचन गच्छे इस प्रकार से यूज़ करें, तो एहम मित्रेंज से मुझे मित्र के साथ उध्यानम प्रतिक छेयम भगिछी के और जाना ची। यहाँ पर जो करता है हिंदी में वो करम की तरह यूज होता है। नेक्स मानेजे हम दोनों को मित्र की साइब बगीशीक वोर चानम ची cry őं तो जान दे आ ले हम दोनों को तो हम दोनों के एलिम क्या उछ करेंगे आवाम यहां पर संश्कित में आवाम ही यूद करेंगे इंगलिज में भी बहुत आवाम हे मित्रेड से उध्यानप्रती गच्षें आवाम उत्तम्पुस दिवचन है उत्तम्पुस दिवचन की क्रिया का प्रयुक्त इस प्रकार से देखिए आवाम मित्रेण से पुद्ध्यानम प्रति गच्छेव यह आवाम उत्तमपुष दिवचन का करता है उत्तमपुष दिवचन की क्रियागा प्रयुक्या लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे हम दोनों को मिंत्र के साथ बगीची के और जनाची क्यों करता चेंज हो रहा है और पूरे सिंटेंज को को रिवर्दाना लेकिन संस्कृत हमें करता यह डोँ रंकार्ने में कर्ता चेंज हो इतने शेंटेंज कुई परिवर्दान के यह हमें हंति कि मासदा के माध्यम से ते त्रांस्केटंस कररें हम दोनूंको मित्र के साथ friends कि कि अम नेक्स्ट भू अच्छन में यूज करेंगी कि हम सबको मित्र के साथ फार अच्छी पॉर्जानाँ चीए हम सबको तो यूज करेंगे वयम यहां पर संस्कीट में तो वयम मित्रें सहट उध्यानम प्रति गच्छें कि वयम उत्तमपुस्थ भवचन का करता है गच्छें उत्तमपुस्थ भवचन की क्रियां ठीक है लेकिन हाँ पर हम सबको मित्र की साथ गची क्यों करता चाहिए वयम मित्रें सेख मित्र की साथ उध्यानम प्रति गच्छें उध्याम की और जानाँ चीए गचीक विशी शुरुक्षी हमने ये विद्धेलिंग लगार्ट के तरता की जो परिवतन करने का जो तरीका ह वो भी शिसी का नेक्स्ट वीडियो में हम मध्यान पूर्श और पर्थम पूर्श के विशे में भी इस विधीलिंग लका आकि समदित सेंटेंस बना करके जाने हमझे विशे कि जरा हमें प्रति परति से पहले व्यूद्या विभक्ति का प्रिफ्ट्य यहाँ पर एक ही सिंट मित्र के साथ विद्याले की और जाना चाहिए तो उध्यानम के स्थान पर क्या करेंगे विद्याले का हमें मित्र के साथ घर की और जाना चाहिए तो क्या करेंगे ग्रहें हमें मित्र के साथ बाजार की और जाना चीए तो क्या कर देंगे आपणम प्रति हमें मित्र के साथ आश्रम की और जाना चीए तो लिखेंगे आश्रमम प्रति हमें मित्र के साथ मंदिक की और जाना चीए तो लिखेंगे मंदिरम प्रति हमें मित्र के साथ अध्यापक की और तो लिखेंगे अध्यापकम प्रति, इस प्रकास, प्रति से पहले द्वितियाविभक्त से प्रियोग किए जाएं, तो साथ आज रहे गया आधिताय परित्य प्रति की विशे मिलाई, उभयत की विशे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करें, तो विद्वान साथियो य झाल झाल